नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VH news में और मैं हूं आपके साथ अजहर अंसारी। दोस्तों, छत्तीसगढ़ के बीजापुर में शनिवार को हुए नक्सली हमले का मास्टरमाइंड हिडमा को माना जा रहा है, जो एक कुख्यात नक्सली है और इस पर कई बड़े नक्सली हमले में शामिल होने का आरोप भी है। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिर कौन है टॉप नक्सली कमांडर हिडमा। हिडमा सुकमा जिले के पुवार्ती गांव का रहने वाला है, जिसकी उम्र लगभग 40 साल है। हिडमा ने 90 के दशक में नक्सली हिंसा का रास्ता चुना था और इसे तब से लेकर अब तक वो कई निर्दोष लोगों की जान ले चुका है। कुछ रिपोर्ट्स में यह दावा किया गया है कि हिडमा माओवादियों के मिलिट्री कमीशन का चीफ भी नियुक्त किया गया है। हालांकि इस बात की आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। बता दें कि हिडमा हमेशा छिपकर रहता है, उसकी हाल की कोई तस्वीर भी उपलब्ध नहीं है और उसके सिर पर 40 लाख का इनाम भी घोषित है। हालांकि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में हिडमा के सिर पर 25 लाख का इनाम होने की बात भी कही गई है। बताते चले कि हिडमा के पास AK-47 जैसे खतरनाक हथियार हैं और इसकी टीम में 180 से 250 नक्सली हैं, जिनमें महिलाएं भी शामिल हैं। हिडमा कई बड़े नक्सली हमले में शामिल रहा है। मार्च 2017 में सुकमा में हुए नक्सली हमले का भी संदिग्ध है, जिसमें सीआरपीएफ के 25 जवान मारे गए थे। तब भी नक्सलियों के साथ एनकाउंटर हो रहा था। इसके अलावा हिडमा का हाथ 2013 में सुकमा की ही झीरम घाटी हत्याकांड में भी माना जाता है, जिसमें छत्तीसगढ़ कांग्रेस की तमाम बड़ी लीडरशिप ही खत्म हो गई थी। उस घटना में 30 से ज़्यादा लोग मारे गए थे। बता दें कि हिडमा ने अप्रैल 2019 में बीजेपी विधायक भीमा मंडावी, उनके ड्राइवर और 3 सुरक्षाकर्मियों की नक्सलियों ने हत्या कर दी थी।